Good morning friends, मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. At the outset a request, ये साइंटिफिक चैनल है, ये साइंटिफिक डेलिब्रेशन है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को शेयर करें। आज मैं बात करूंगा acid reflux के ट्रीटमेंट के बारे में। जब acid reflux की बात करता हूं मैं, इसका मतलब है कि खाने की थैली से एसिड पलट के खाने की नली में आता है। ये जो खाने की नली में आता है तो ये सिम्टम्स प्रोड्यूस करता है। ये सिम्टम्स बहुत सारे हो सकते हैं, उनके ट्रीटमेंट के बारे में या क्या मोडेलिटीज हैं उनके बारे में बात करूंगा मैं। ये देखिए, बिल्कुल सच्चाई है कि अगर acid reflux आपको हो रहा है बार बार बार, तो जो ट्रीटमेंट है वो सिर्फ तीन ही चीजों से किया जा सकता है। नंबर वन, आपको अपने लाइफस्टाइल में परिवर्तन की जरूरत है। नंबर दो, आपको अपनी जो डाइट है उसको मॉडिफाई करने की जरूरत है। और नंबर तीन, इसके बाद भी काम नहीं चलता है तो आपको दवाइयों की या मेडिकेशंस की जरूरत है। तो ये तीन जो आयाम हैं, यानी lifestyle changes, diet and medication, इनके बारे में बात करूंगा मैं। Now look at the lifestyle changes. जो लाइफस्टाइल चेंज में सबसे पहला काम आपको करने की जरूरत है कि जो आप खाना खाते हैं उसकी स्पीड कम करिए, इन the sense कि खाना धीरे धीरे खाएं ताकि आप एयर स्वैलो ना करें। जो खाना है वो आप चबा चबा के खाएं तो मुंह में जो सलाइवा है वो ऑलरेडी जो अल्कलाइन होता है, तो जो आप चबाते हैं तो उसके साथ में जाएगा तो acid reflux की जो एक पॉसिबिलिटी है उसको कम करेगा। तो जो खाना है वो आपको धीरे खाने की जरूरत है, बैठ के स्लोली खाएं, चबा चबा के खाएं। नंबर दो, जो आपको मील्स हैं, जो आप खाना खाते हैं, इंडिविजुअल जो मील्स हैं उनकी साइज कम करने की जरूरत है। इन the sense कि आप अगर सिर्फ दिन में दो बार खाना खाते हैं तो आपको लगभग पांच बार खाना खाने की जरूरत है, लेकिन अमाउंट को कम करने की जरूरत है ताकि खाने की थैली में जाके वॉल्यूम ज्यादा ना हो, ताकि जो लोअर इसोफेजियल स्फिंक्टर है या जो वाल्व है इसके ऊपर प्रेशर ना आए तो एसिड ऊपर की तरफ ना आए। क्योंकि अगर खाने की थैली में खाना ज्यादा होगा, खाने की थैली फूली होगी तो वाल्व पे प्रेशर होगा, तो acid reflux की जो पॉसिबिलिटी है वो बढ़ेगी। तो ये दो चीजें आपको करने की जरूरत है। नंबर तीन, जो आप एक्सरसाइज करते हैं वो तो जरूर करिए कि अगर आपका वेट ज्यादा है तो आपको वेट कम करने की जरूरत है, लेकिन अगर एक्सरसाइज करते हैं तो आप खाना खाने के बाद तुरंत मत करिए। आपको जो एक्सरसाइज है वो खाली पेट पर करना चाहिए। वेट आपको ज्यादा है तो वेट लूज करना चाहिए, लेकिन कोई भी स्ट्रेनुअस जो एक्सरसाइज है वो खाने के बाद नहीं करना चाहिए। खाने के बाद वॉक is fine, लेकिन आप स्ट्रेनुअस एक्सरसाइज करेंगे तो जो प्रेशर इसके ऊपर पड़ेगा तो वॉल वीक होगा और acid reflux की जो पॉसिबिलिटी है वो बढ़ेगी। Now look at the next one in the lifestyle changes. अगर आप स्मोकिंग करते हैं, ये टोबैको किसी भी फॉर्म में आप यूज करते हैं, आप पान मसाला खाते हैं, गुटखा खाते हैं, तंबाकू खाते हैं, खैनी खाते हैं, आप किसी भी फॉर्म में आप निकोटीन यूज करते हैं, उसे बंद करिए।
स्मोकिंग बंद करिए। जो सेकेंड हैंड स्मोक है, इन the sense कि आपके दोस्त, आपके भाई, आपके पार्टनर, कोई भी अगर स्मोकिंग करता है उसे डिसुएड करिए, आप अपने आप को अलग करिए, क्योंकि जो पैसिव स्मोकिंग है या सेकेंड हैंड स्मोकिंग है वो भी इतनी ही प्रॉब्लम क्रिएट करती है। अगर आपको अल्कोहल लेने की आदत है तो उसकी अमाउंट, उसकी टाइमिंग, ड्यूरेशन, उसको आपको देखने की जरूरत है, उसे आपको रिड्यूस करने की जरूरत है। नाउ आप जब सोते हैं और आपको लगता है कि रात में बार बार acid reflux आता है, तो आपको इस तरह का इंक्लाइन यूज करने की जरूरत है बेड पर। इस फोटोग्राफ को ध्यान से देखिए, अगर आपकी अपर बॉडी इंक्लाइन होगी, ऊपर की तरफ होगी, तो acid reflux जो आता है ऊपर की तरफ ग्रेविटी के कारण वो नहीं आएगा। अगर ऐसा नहीं होगा तो acid reflux के जो सिम्टम्स हैं वो नहीं आएंगे। इसके अलावा आप जो खाना खाते हैं रात में और आप जो सोते हैं, इसके बीच में कम से कम तीन घंटे का जो गैप है उसको आदत बनाइए कि तीन घंटे का गैप होना चाहिए। Now diet को ध्यान से देखिए। अगर आपको बार बार acid reflux हो रहा है तो सबसे पहला काम फूड लॉग मेंटेन करिए और एक डायरी मेंटेन करिए। इससे आपको क्लियर हो जाएगा खाने में वो क्या चीजें हैं जो वास्तव में आपको acid reflux प्रोड्यूस कर रही हैं। अगर आप इनको ध्यान से देखेंगे, इन पर्टिकुलरली नाइट में जो फूड है उनको ध्यान से देखेंगे, तो आप आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि ये चीजें हैं प्रॉब्लम कर रही हैं, उन्हें आप डाइट में से अलग करेंगे, उनको रिड्यूस करेंगे, डाइट को मॉडिफाई करेंगे, तो नब्बे परसेंट चांसेस हैं कि आपके जो सिम्टम्स हैं वो डिसअपियर हो जाएंगे, आपको acid reflux नहीं होगा। नाउ अगर आपको आदत है कार्बोनेटेड ड्रिंक्स लेने की, आपको कोल्ड ड्रिंक्स पीने की आदत है, आपको बियर पीने की आदत है, आपको सोडा पीने की आदत है, that tip particularly in the night time, ये कुछ तरह की प्रॉब्लम है जो acid reflux को जनरेट करेगी और acid reflux को बार बार सामने लेके आएगी। तो जो डाइट है उसमें ध्यान दीजिए, जो कार्बोनेटेड ड्रिंक्स हैं उनको अलग करिए, इन पर्टिकुलरली नाइट टाइम में तो अलग करिए ही अगर आपको acid reflux को बचाना है तो। नाउ जब भी आप डाइट पर ध्यान देंगे तो आप एक चीज ध्यान से देखेंगे, आपने डायरी मेंटेन की, आपने फूड लॉग मेंटेन किया, आप देखेंगे जब भी आप फैटी फूड लेते हैं, आपने छोला भटूरा खाया, समोसा खाया, आलू बंडा खाया, पूड़ियां खाई, ये पर्टिकुलर नाइट में खाई तो acid reflux जरूर आएगा। तो acid reflux fatty food से जरूर आता है। आप स्पाइसी फूड लेते हैं जिसमें चिली ज्यादा है, वो सब, उससे acid reflux जरूर आता है। तो oily food, fatty food, spicy food is a very common reason for acid reflux. अगर आपको बहुत चॉकलेट खाने की आदत है तो जो चॉकलेट है वो भी इस वाल्व को लूज करती है एंड acid reflux की पॉसिबिलिटी बढ़ाती है। ऐसे ही कॉफी एंड टी, ये भी acid reflux की पॉसिबिलिटी इसको बढ़ाते हैं। Now there are certain foods, जैसे आप पिपरमिंट यूज करते हैं, आप टोमेटो यूज करते हैं, आप टोमेटो प्रोडक्ट्स यूज करते हैं। जैसा मैंने पहले भी कहा कि अल्कोहल ज्यादा मात्रा में लेते हैं, जैसे टोमेटो प्रोडक्ट की जब मैं बात करूं, जैसे आप सॉस बहुत ज्यादा यूज करते हैं, ये कुछ ऐसी चीजें हैं जो acid reflux की पॉसिबिलिटी को बढ़ाएंगी। जैसा मैंने पहले भी कहा कि अगर आप खाना खा के तुरंत ही लेट जाते हैं और सो जाते हैं, acid reflux की पॉसिबिलिटी आएगी। तो इसलिए रात में आपने खाना खाया या दिन में खाना खाया तो सोने और खाना खाने के बीच में दो से तीन घंटे का गैप हमेशा आपको बनाने की जरूरत है। ये गैप अगर आप बना के चलेंगे तो acid reflux की जो पॉसिबिलिटी है वो मिनिमाइज हो जाएगी। ये फैक्ट आपको समझने की जरूरत है। नाउ आपने लाइफस्टाइल चेंज की, आपने अपनी डाइट में ध्यान दिया तो नब्बे परसेंट चांसेस हैं कि आप इस प्रॉब्लम से बाहर हो जाएंगे। लेकिन इनके बावजूद भी अगर सिम्टम्स आपको परेशान कर रहे हैं तो आपको फिर दवाइयों की जरूरत है। जब हम दवाइयों की बात करते हैं तो नंबर वन पर आती हैं ओडीसी ओटीसी मेडिसिन, जो कि मेडिकल स्टोर में ओवर the counter मिलती हैं। अगर आपको ऑकेजनल acid reflux हो रहा है कभी कभी, आप ओटीसी मेडिसिन यूज करिए। जब भी आप लें तो एक ही तरीके की दवाई लीजिए, इन the sense कि आपने कोई एंटासिड लिया तो फिर वो एक ही एंटासिड लीजिए। ऐसा नहीं है कि आपको जलन हो रही है तो तीन तरह के एंटासिड आप यूज करते चले जा रहे हैं, तो एक ही तरह की यूज करिए। इन कभी कभार ऑकेजनल acid reflux है उसके लिए ओटीसी मेडिसिन are fine. जब हम एंटासिड की बात करते हैं तो बहुत सारे नाम से अवेलेबल होते हैं। ये जो आपके पेट के अंदर के एसिड है उसको तुरंत ही न्यूट्रलाइज करते हैं। अगर सिम्टम रिलीफ की बात है, ये ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट इंस्टेंट रिलीफ आपको दिला देते हैं। लेकिन कुछ फैक्ट ऐसे हैं जो आपको समझना चाहिए। ये रेगुलर यूज के लिए नहीं है कि रोज दिन में तीन बार एंटासिड पिए जा रहे हैं। ये लॉन्ग टर्म यूज के लिए नहीं है, इनके अपने साइड इफेक्ट्स हैं। ये परमानेंट सोल्यूशन नहीं है कि आपके पेट पे एसिड है, आपने एंटासिड पिया तो न्यूट्रलाइज हो गया, फिर एसिड बनेगा, फिर रिफ्लक्स आएगा, फिर एंटासिड पिया, फिर न्यूट्रलाइज हो गया, तो ये परमानेंट सोल्यूशन नहीं है। फिर ये जो जितने भी एंटासिड्स होते हैं, कुछ एल्यूमिनियम बेस्ड होते हैं, कुछ मैग्नीशियम बेस्ड होते हैं, कुछ कैल्शियम बेस्ड होते हैं, तो ये जो एंटासिड्स हैं इनके अपने साइड इफेक्ट्स हैं। तो इसलिए एक occasional use of the antacid is fine, but regular use, long term use, ये आपको अवॉइड करने की जरूरत है और ये परमानेंट सोल्यूशन नहीं है। जो मेडिकेशंस के नाम पर दूसरे आते हैं, they are H two receptor blockers. ये जो एच टू रिसेप्टर ब्लॉकर्स होते हैं ये खाने की थैली की लाइनिंग में काम करते हैं एंड सेट एसिड के प्रोडक्शन को नीचे कर देते हैं। ये तेजी से काम करते हैं। आपने एक गोली खाई तो पंद्रह से तीस मिनट में इसका इफेक्ट आ जाता है एंड बाई एंड लार्ज बारह घंटे तक एसिड कंट्रोल रहता है। ये बहुत सारे नाम से आते हैं। ये फेमोटिडीन के नाम से आती है, ये रेनिटिडीन के नाम से आती है, ये निजाटिडीन के नाम से आती है। ये मेडिसिन हैं जो यूज की जा सकती हैं अगर acid reflux बार बार हो रहा है तो। But the most common medicine जो यूज की जाती है, they are known as proton pump inhibitors. ये बहुत पोटेंट है, बहुत ही इफेक्टिव हैं। इन ये इतने इफेक्टिव हैं कि एसिड की प्रॉब्लम को जीरो कर देते हैं, almost not really zero but बहुत ज्यादा इफेक्टिव हैं, बहुत ज्यादा कंट्रोल कर देते हैं। ये सबसे ज्यादा यूज किए जाते हैं। ये स्टमक या खाने की थैली लाइनिंग पर काम करते हैं। ये जो एसिड प्रोडक्शन का जो काम, I mean एक प्रोसेस है, उसको ब्लॉक कर देते हैं। जब आप ये इस तरह की गोली लेते हैं तो इसका इफेक्ट तीस मिनट से कम में आ जाता है and by and large in medicine का इफेक्ट चौबीस आवर्स रहता है। ये बहुत सारे नाम से अवेलेबल होती हैं। ओमेप्राजोल एस ओमेप्राजोल के नाम से आती हैं, लेंसप्राजोल डेक्स लेंसप्राजोल के नाम से आती हैं, ये पेंटाप्राजोल के नाम से आती हैं, रेबेप्राजोल के नाम से आती हैं। आप अपने डॉक्टर से बात करिए and depending upon the severity of your symptoms, कि कितने सीवियर हैं सिम्टम्स, आपको जो मेडिसिन है वो प्रिस्क्राइब की जाएगी ताकि इस समस्या से आप बाहर आ जाएं।
तो अगर आप देखें कि जो acid reflux अगर बार बार हो रहा है तो इसको ठीक करने के लिए यही तीन जो है आर्म्स हैं जो आपको यूटिलाइज करने की जरूरत है। लाइफस्टाइल चेंजेस चाहिए, डाइट में मॉडिफिकेशन चाहिए, और फिर भी कंट्रोल नहीं हो रहा तो मेडिकेशन चाहिए। जो मेडिकेशन है उसमें ओ टी सी मेडिसिन काम काम करेंगी। अगर नहीं कंट्रोल हो रहा तो एच टू ब्लॉकर चाहिए, और भी नहीं कंट्रोल हो रहा है तो अल्टीमेटली आपको प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स उनको लेने की जरूरत पड़ेगी। तो जो acid reflux आपको बार बार होता है उसके ट्रीटमेंट को समझने में अगर ये वीडियो आपको हेल्प करता है तो जरूर शेयर करें। मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.